हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक बहुत ही बेहतर वीडियो। आज मैं बात करूंगा व्हाट्सएप के बारे में। व्हाट्सएप की कुछ ऐसी tricks के बारे में बताऊंगा जो शायद आपको पता ना हो। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि मैं आपको ऐसी जानकारी देने वाला हूं जो आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो बने रहिए मेरे साथ। वीडियो शुरू करने के पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मोबाइल के मेन्यू में जाएंगे और यहाँ व्हाट्सएप को ओपन करेंगे। ये व्हाट्सएप ओपन हो गया। अब नॉर्मली हम जिस तरह से चैट करते हैं उस तरह से, जैसे कि हमने यहाँ पर हेलो लिखा और हेलो लिख करके किसी को सेंड कर दिया। अब इस तरह से चैटिंग करना तो हम जानते हैं, लेकिन अब हम इसमें क्या सीखेंगे नई trick, वो मैं आपको बताता हूँ। अब इस हेलो को हमें कुछ स्टाइलिश बनाना है, कुछ अच्छे से लिखना है ताकि सामने वाले को बहुत ही सुंदर लगे। इसके लिए जब भी हम कोई मैसेज टाइप करें तो उसके आगे और पीछे एक स्टार लगा देंगे। स्टार लगाते ही ये बोल्ड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने पहले मैसेज भेजा था उससे ये वाला मैसेज हमारा काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो जब भी आप किसी को कोई मैसेज भेज रहे हैं, चाहे वो छोटा मैसेज हो या बड़ा मैसेज हो, उसके आगे शुरू में एक स्टार लगा दीजिए और मैसेज के अंत में एक स्टार लगा दीजिए, तो वो बोल्ड हो जाएगा। चलिए अब हम दूसरी trick सीखते हैं। अब हम किसी को अगर इटैलिक वर्ड में कोई मैसेज भेजना चाहते हैं तो वो किस तरह से भेजेंगे। तो जब भी हम किसी को मैसेज टाइप करें तो उसके आगे एक डैश लगा दीजिए और मैसेज के लास्ट में एक डैश लगा दीजिए। जैसे ही हम डैश लगाएंगे तो ये हमारे जो भी मैसेज होगा वो इटैलिक में हो जाएगा, तिरछा हो जाएगा, वो काफ़ी आकर्षक लगेगा। तो आगे से आप जब भी किसी को मैसेज कर रहे हैं, कोई न्यूज़ दे रहे हैं और आप चाहते हैं कि उसमें एक हेडलाइन भी हो, तो उसे आप बोल्ड कर दीजिए, वो आपकी हेडलाइन हो जाएगी और नीचे आप सिंपल तरीके से टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं। इसके अलावा आप इटैलिक वर्ड में भी चैटिंग कर सकते हैं। दो trick आप सीख चुके हैं। इसके बाद तो चलिए आप सीखते हैं तीसरी trick. तीसरी trick में अगर आप किसी को इटैलिक वर्ड में चैटिंग कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि वो और आकर्षक उसे बनाना है तो क्या करेंगे, तो उसी आप इटैलिक को बोल्ड भी कर सकते हैं। तो पहले तो आप उसे इटैलिक कीजिए और उसके बाद उसके आगे एक स्टार और उसके एक लास्ट में स्टार लगा दीजिए, तो वो आपका जो इटैलिक वर्ड होगा वो बोल्ड हो जाएगा, जो और भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर आपने तीसरी trick भी सीख ली, जो इटैलिक को आपने बोल्ड बनाना भी सीखा, जो उससे बेटर लग रहा है। यहाँ पर आपने एक ही टेक्स्ट मैसेज में दो इफेक्ट डालना सीख लिया। तो चलिए अब आगे बात करते हैं। चलिए अब और भी कुछ नया सीखते हैं। अब आप चाहते हैं कि आप जो भी टेक्स्ट मैसेज कर रहे हैं या कोई हेडलाइन दे रहे हैं उसको आपको अंडरलाइन करना है, उसको हाईलाइट करना है, तो कैसे करेंगे।
तो एक नए तरीके से सीखते हैं टेक्स्ट को हाईलाइट करना। उसके ऊपर एक लाइन खींचना कि किस तरह से ऐसा करेंगे बहुत ही आसान है। जब भी आप किसी को टेक्स्ट मैसेज टाइप कर रहे हैं, जब भी आप किसी को टेक्स्ट मैसेज टाइप कर रहे हैं तो उसके आगे डैश की तरह दिखने वाला ये साइन यूज कीजिए और जब आपका टेक्स्ट मैसेज ख़त्म हो जाए तो लास्ट में भी यूज कीजिए, तो आपके टेक्स्ट मैसेज पर एक अंडरलाइन हो जाएगा। ये भी एक बेहतर तरीका है किसी मैसेज को हाईलाइट करना। चलिए अब हम नेक्स्ट trick सीखते हैं। नेक्स्ट trick में हम सीखेंगे कि अब हम इसे बोल्ड कैसे करेंगे। के ऊपर हमने लाइन तो खींच दी, अब हम चाहते हैं कि ये बोल्ड भी हो जाए। उसके लिए हम इसके आगे एक स्टार लगाएंगे और एक स्टार इसके लास्ट में लगा देंगे। ऐसा करने से हमारा जो ये अंडरलाइन वाला हाईलाइट मैसेज है ये बोल्ड हो जाएगा, जो अब पहले से और भी बेहतर हो गया। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट trick की तरफ। यदि आप चाहते हैं कि आपको किसी ने मैसेज किया है और आप उस मैसेज को पढ़ भी लें और उसे ये पता ना लगे कि आपने मैसेज पढ़ लिया, क्योंकि जब हम किसी का मैसेज पढ़ लेते हैं तो उसके मोबाइल पर उस मैसेज के ऊपर जो टिक लगा होता है वो ब्लू कलर का हो जाता है। तो वह टिक ब्लू कलर का ना हो और हम उस मैसेज को पढ़ भी लें तो ये कैसे करेंगे? इसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल के नोटिफिकेशन बार में जाएंगे और यहाँ पर फ्लाइट मोड को ऑन कर देंगे। अब हम व्हाट्सएप ऐप को ओपन करेंगे और कोई भी मैसेज पढ़ लेंगे। सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि हमने उसका मैसेज पढ़ लिया। और अब फिर से हम फ्लाइट मोड को ऑफ कर देंगे। आपको ये trick काफ़ी पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।